हम लोग तो आम पब्लिक हैं।
नेता हैं, कुछ भी बोल जाए।
हाँ भाई, उनके लिए तो हम कुछ कह ही नहीं सकते, कोई टिप्पणी नहीं कर सकते उनके बारे में।
और सीटें भी बढ़ गई हैं, बोलने का टाइम भी बढ़ गया संसद में, तो फ़र्क तो पड़ेगा इसका।
तो सर एक बात बताओ, आप खुद जानते हो इस बात के लिए कि मैं किस तरीके से कहूँगा, ये बताओ तुम।
बाहर वाले लोग ही भगवान के नाम को, जो वहाँ प्रैक्टिकली जिन लोगों ने वो चीज़ फेस करी है, उनके लिए बहुत मुश्किल है।
जनता नहीं एक तरफा नहीं चाहती ना जनता कि एक तरफा ही बीजेपी का राज हो या एक तरफ ही दूसरी पार्टी हो, तो अभी थोड़ा।
लोकसभा चुनाव के दौरान बड़ा चला, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। ऐसा लगता है कि शायद भगवान राम को यही बात नागवार गुजर गई और अयोध्या में भाजपा हार गई। अब तो बद्रीनाथ में भगवान विष्णु ने भी भाजपा को आशीर्वाद नहीं दिया। सवाल ये उठता है कि आखिरकार धर्म की नगरी में भारतीय जनता पार्टी क्यों हार रही है, क्योंकि जो उपचुनाव के नतीजे अभी सामने आए हैं वहां पर भारतीय जनता पार्टी को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। उत्तराखंड में बद्रीनाथ और मंगलौर दोनों ही सीटों पर congress को जीत मिली है और जबकि हिमाचल प्रदेश में भी congress ने जीत का परचम लहराया है। जनता से सीधा सीधा जान लेते हैं, क्या अब इंडिया गठबंधन एनडीए पर भारी पड़ रहा है, पीछा नहीं छोड़ रहा है इंडिया गठबंधन?
छोड़ने का ही नहीं जी, वो तो वो कहाँ से छोड़ेगा। अब तो बहुमत भी नहीं हो पाया और सीटें भी बढ़ गई हैं, बोलने का टाइम भी बढ़ गया संसद में, तो फ़र्क तो पड़ेगा इसका। दूसरा होना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि कोई भी पार्टी ना अगर इंडिविजुअल होती है तो हम पहले सोचते थे कि अगर वो पूर्ण बहुमत से आएगी तो अच्छे से काम करेगी, लेकिन यहाँ होता था मनमानी होती थी, अब वो नहीं होगी। अब
अब 13 राज्यों में उपचुनाव हुए, जिसमें मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर जो नतीजे सामने आए हैं वहां congress ने बैकअप जबरदस्त मारा है।
हाँ बिल्कुल किया। नहीं वो तो हो गई, मैं तो बता रहा हूँ आपको, ये इस चुनाव में ये बहुत बढ़िया हुआ है कि कोई भी इंडिविजुअल नहीं हुआ। अब दबाव बना रहेगा, कोई भी अपना मनमानी नहीं करेगा।
अच्छा, आपको ये क्या लगता है कि धर्म की नगरी में भारतीय जनता पार्टी हार रही है? अयोध्या में भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बनता है, प्राण प्रतिष्ठा होती है, वहां भाजपा हार जाती है और अब भगवान विष्णु ने भी आशीर्वाद नहीं दिया, बद्रीनाथ भी हार गए।
ये बाहर वाले लोग ही भगवान के नाम को, जो वहाँ प्रैक्टिकली जिन लोगों ने वो चीज़ फेस करी है, उनके लिए बहुत मुश्किल है। उन्होंने जो चीज़ फेस करी है, उनकी ज़मीनें गई हैं, सब चीज़ें गई हैं। जब वो ये ना, जब अपने पे बीतते जब पता चलती है। हो सकता है पहले वो भी वो हिंदू हिंदू वो गाते होंगे, लेकिन अब आके देखा जी यहाँ तो हमारा मकान ही उजड़ रहा है, सब हो रहा है, तो अब उन्हें पता चला कि यहाँ तो कुछ नहीं, राजनीति हो रही है और कुछ नहीं है।
बद्रीनाथ भी तो हार गए आज।
हाँ चलो। <laughs>
क्या लगता है कि भाजपा जो है धर्म की नगरी में चुनाव हार रही है, अयोध्या हारे और अब बद्रीनाथ में जो बाई इलेक्शन हुआ उसमें भी बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा और congress जीत गई।
देखो, मुझे लगता है जो वोटिंग होती है वो विकास के नाम पे ज़्यादा होती है, धर्म के नाम पे कम होती है। और एक मजबूत विपक्ष का होना बहुत ज़रूरी है, जो इस बार हुआ है। अगर मजबूत विपक्ष होगा तो सत्ता पक्ष भी वो जो भी फैसले लेंगे बड़े सोच समझ के लेंगे। अब से पहले कोई विपक्ष मजबूत नहीं था, इस बार ये हुआ विपक्ष मजबूत है, तो आने वाला समय और विकास कार्य अच्छे होंगे।
congress में कोई तस्वीर नजर आ रही है कि अब, क्योंकि जो उपचुनाव के नतीजे आए हैं उसमें congress ने बड़ा बेहतरीन प्रदर्शन किया?
नहीं, इस समय तो वो ऐसा congress में नेता कोई मजबूत लग नहीं रहा कि जो पीएम का दावेदार आने वाले समय में, लेकिन जो rahul gandhi जी अपनी धीरे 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 पकड़ बना रहे हैं वो congress के लिए बहुत अच्छा है।
अच्छा, और जो दोनों अभी जो नतीजे आए हैं, जैसे उत्तराखंड में congress ने अच्छा किया, यानी कि इंडिया गठबंधन जो है वो पीछा नहीं छोड़ रहा अभी भी एनडीए का।
हाँ, ये तो है कि जो इंडिया गठबंधन है वो अपना एनडीए के पीछे थोड़ा सा है, बट ऐसा नहीं है कि एनडीए बहुत पीछे। एनडीए की जो अपनी सीटें हैं वो भी 300 प्लस है, पीएम तो बने ही है नरेंद्र मोदी जी। पर हाँ, मजबूत विपक्ष, फिर भी मेरा ये कहना है कि मजबूत विपक्ष होना बहुत ज़रूरी है।
13 राज्यों के उपचुनाव हुए और उपचुनाव के आज नतीजे भी आ गए। और कई, अरे सुनिए तो सही, पूछना नहीं है, ये तो बताइए कि जो congress ने प्रदर्शन किया उपचुनाव में, उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार है लेकिन 2 सीटों पे उपचुनाव हुए, दोनों पे congress जीत गई।
मुझसे मत पूछो कुछ भी।
भगवान जो कहते हैं ना बद्रीनाथ जो है, बद्रीनाथ जी, वहां पे भगवान विष्णु का अवतार है, उन्होंने भी आशीर्वाद नहीं दिया।
जीत के अच्छी बात है, जीत के तो और क्या।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि धर्म की राजनीति होनी चाहिए या विकास की?
विकास की राजनीति होनी चाहिए, धर्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए।
अच्छा, इसीलिए बीजेपी हार गई,
हो सकता है वैसे बीजेपी ने भी काफ़ी विकास किया और हो सकता है वहाँ हार के हो धर्म के हिसाब से।
यानी कि ये सवाल उठकर आ रहा है कि धर्म की राजनीति नहीं होनी चाहिए बल्कि विकास की राजनीति होनी चाहिए। कुछ युवा भी हैं यहाँ पर, ये बताइएगा कि जिस तरह से अभी जो बाई इलेक्शन हुए थे, आज उनके नतीजे आ गए हैं, उत्तराखंड से भी और हिमाचल प्रदेश से भी, मध्य प्रदेश से भी, तमाम जगहों से बीजेपी को काफ़ी बैकफुट पर जाना पड़ गया, congress ने बड़ा बेहतरीन प्रदर्शन किया है, तो किस नज़रिए से देखते हैं आप इस उपचुनाव के नतीजों को?
देखिए ऐसा है, जनता को लोकतंत्र चाहिए, राजतंत्र नहीं चाहिए, ये समझ में आ रहा है सबको, ठीक है ना। दूसरी बात यह है कि एक जो जिस तरह से हवा बना रखी है बीजेपी ने हर तरफ कि भाई हर तरफ ये है कि बीजेपी बीजेपी बीजेपी, लेकिन जनता जो है ना एक्चुअल जो दे रही है रिजल्ट वो सबको समझ में आ रहा है। तो यही है कि लोगों को लोकतंत्र ही चाहिए, राजतंत्र नहीं चाहिए। लोग दबाव में, लोग काफ़ी लोग जो है दबाव में, जैसे ये दबाव पॉलिटिक्स बताते हैं कि मतलब जैसे दबाव चल रहा है चीज़ों का, बीजेपी हर चीज़ पर हावी हो रही है, तो वो लोग समझ रहे हैं, धीरे धीरे अलग हो रहे हैं और क्या।
एक बड़ा सवाल ये एक बड़ा सवाल ये भी है कि धर्म की नगरी में बीजेपी हार रही है। लोकसभा चुनाव 2024 में अयोध्या में हार गए और अब जो उपचुनाव है उत्तराखंड की बद्रीनाथ विधानसभा सीट से भी हार गए।
देखिए ये तो एक पॉलिटिकल इन्होंने अपना पूरा दम लगाया पॉलिटिकल, बट जनता का मूड कुछ और है, क्या कर सकते हैं।
एक वजह मैं ये जानना चाह रहा हूँ एक जनता होने के नाते कि धर्म की राजनीति की धुरी चलती है या फिर विकास की चलती है?
विकास की चलती है, धर्म की नहीं चल पाई ना, नहीं चल पाई, आप भी देख रहे हो। तो हर तरफ से दोनों तरफ से बैलेंस करे तो वही चीज़ है ना, मैं आपको बता रहा हूँ, हर चीज़ को बैलेंस करना है। जनता नहीं एक तरफा नहीं चाहती ना जनता कि एक तरफा ही बीजेपी का राज हो या एक तरफ ही दूसरी पार्टी हो। तो अभी थोड़ा बैलेंस हुआ है, एक तरफ देख रहे थे अभी पिछले 1-2 सालों से आप देख रहे हो हर तरफ बीजेपी, हर तरफ बीजेपी, तो वो चीज़ थोड़ा सा बैलेंस होना चाहिए।
congress में कुछ नजर आता दमखम, जिस तरह से प्रदर्शन किया उपचुनाव में अभी?
धीरे धीरे बन कर रही है अपना, रिकवर कर रही है अपना जो खोया है इन्होंने पिछला लास्ट 5-10 सालों में जो खोया है उसको धीरे धीरे रिकवर कर रही है। और जनता का भी मूड बदल रहा है, धीरे धीरे जनता का मूड बदल रहा है।
यानी कुल मिलाकर जो 13 राज्यों में उपचुनाव हुए थे वहां से जो नतीजे सामने आए हैं उसने भारतीय जनता पार्टी को एक बार फिर से सोचने के लिए मजबूर कर दिया है कि आखिरकार वोट बैंक की राजनीति का रुख किस तरफ होना चाहिए। लेकिन जहां तक हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश की, इनमें से सबसे बड़ा उलटफेर उत्तराखंड और बिहार में हुआ है। बिहार में निर्दलीय प्रत्याशी ने जीत दर्ज की और उत्तराखंड की बद्रीनाथ और मंगलौर विधानसभा सीट पर congress प्रत्याशियों ने जीत दर्ज की है और अपना विजय पताका फहरा दिया है। सवाल यही है कि आखिरकार धर्म की नगरी में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना क्यों करना पड़ रहा है? अयोध्या और अब बद्रीनाथ। वीडियो जर्नलिस्ट अवनीश पवार के साथ मोहसिन खान, leading bharat TV, गाजियाबाद।